आज के लेक्चर में हम exercise 2.3 हम लोग solve करने वाले हैं इस chapter का that is chapter number 2 का relations and functions में का आज हम क्या करने वाले है exercise 2.3 को हम solve करेंगे ठीक है I will recommend you to watch the introduction of the exercise 2.3 अगर आप introduction जो है वो अच्छे से समझ जाए तो exercise solve करने में आपको बिलकुल भी कोई भी किसी भी प्रकार की दिक्कत या फिर तकलीफ जो है या फिर दर्द जो है वो आपको नहीं होने वाला है तो बहुत simple और बहुत आसान आसान से questions है इस exercise में हो कि अगर आपने introduction देखा हो तो आपको जो है ये exercise solve करना बहुत आसान हो जाएगा तो यहाँ पर हमने question example number 1 ले रखा है example number 1 से हम लोग start करने वाले है तो यहाँ पर क्या बुला है which of the following relations are functions नीचे कुछ relations हमें दिये हुग है दिख रहे ना आप यहाँ पर सबको दिख रहे होगे दिख रहे होगे दिख बही है आपको यह check करना है verify करना है कि जो relations आपको दिए हुए यह function है या नहीं है अगर function है तो आपको reason देना है कि वो Q function है उसके बाद आपको क्या करना है domain and range find out करना है ठीक है तो इसके बारे में आपको इक basic idea दे दू function कब होता है इनी relation जो है किसी relation को हम function कब बोलते है तब domain के सारे element जो है हमारी use होने चीए और उसका image जो है ठीक है उसका image जो है वो कैसा होना चीए B में unique होना चीए ठीक है अधर मान लो यह आपका mapping है set A ठीक है जो आपका mapping है set A to B तो हम इस किसी भी relation को हम function कब बोलते है जब क्या होगा domain का हर element जो है use होगा यह क्या होता है हम होता हमारा domain होता है domain भी हमें find out करना है ठीक है ना domain भी हमें find करना है तो set A जो होता है वो क्या होता है आपका domain होता है वो कैसा होना चाहिए यूनीक होना चाहिए अगर वो यूनीक है और सारे element use हो रहे है ये दोनों बाती अगर fulfill हो रही है ऐसे relation को बिटा हम क्या बोलते है function बोलते है ठीक है ना क्या बोलते है function तो function का आपका idea clear हो गया हमने already introduction में बहुत बार देख चुके है तो जादा हम उसको repeat नहीं करेंगे then बोला गया है domain and range है ना तो domain क्या होता है domain is very simple domain is very simple as simple as that कि a जो है relation में का a जो है या फिर input set इसको आप input set भी बोल सकते है इसको आप output set भी बोल सकते है तो set a जो होता है domain उसे हम कहता है domain set a के elements हम कहता है domain ठीक है और set b में हम लोग क्या बूलते है co domain range क्या होता है ठीक है range क्या होता है set b की ac values ठीक है set b की ac values जो हमने use की हो ठीक है हमने क्या की हो use की हो या फिर set b की ac values जिसका pre image जो है वो A में exist हो, ठीक है ना, आर यह बात समझ में, range मतलब क्या होता है, set B की SE values, जो हमने used करी हो, जो हमने used की हो, या फिर उसको आप क्या बूल सकते है, set B की हर values, जो क्या हो, जिसका pre image वो A में exist हो, ठीक है, set B की हर सारी relations हम यहाँ पढ़ेंगे, सारी relations हम क्या करेंगे यहाँ पढ़ेंगे, सबसे पहले क्या करेंगे, इसको denote कर लेंगे, let r is equals to, यह जो relation आपको दिया हुआ है, equation number 1 उन लोग solve करने वाले हैं यहाँ पे, इसका relation जो ही दिया हुआ, इसको हम node कर लेते यह 2, 1 है, इसे क्या कहा इंस डूब जहाँ पर फ्रूर्स्ट एलिमेंट जो है उस से डे से आता है ठीक है कहां से आता है set A से आता है अगर मानलो अगर आपने A क्रॉस B ले रखाओ ठीक है A क्रॉस B ले रखाओ और अपने अगर A defined from F defined from A to B ले रखाओ ठीक है तो in both the cases ठीक है इन both these cases जो first ordered pair में का जो first element है वो कहां से आता है first set से आता है set A से आता है और जो second element है हो क्या होता है set B से आता है ठीक है and regarding to relation ठीक है in particularly when we talk particularly about the relation जब सिर्फ हम relation के बारे में बात कर रहे हो तो domain क्या होता है it is a set of first entries in the all the ordered pairs which belongs to the relation ठीक है in case of relation अगर आप सिर्फ relation के बारे में बात कर रहे हो तो आपको क्या ध्यान में रखना है domain क्या होता है it is a set of all the elements of first entries in ordered pair मतलब ordered pair की first entries का जो set होता है ठीक है वो set होता है उसे हम क्या कहते है domain कहते है ठीक है और जो ordered pair से किसके elements होने चीए तो भी यह range क्या होता है range भी हमने देखा था range क्या होता है it is a set of second entries मतलब ordered pair में जो second element होता है उसका जो set हो क्या होता है range होता है और definitely जो ordered pair हो क्या होने जी की element होनी चाहिए ठीक है तो सबसे बेले हम क्या करेंगे यहां पर आप चाहिए तो domain note कर सकते हो domain आपके पास है ठीक है डोमेन इसी क्वेस्ट तो क्या होगा set of first entries क्या है 2 है 5 है 8 11 and 14 है तो क्या हो जाएगा 2 5 11 and takya 2 5 8 ठीक है 2 5 8 इन क्या है माहरे पास 11 है ठीक है और दन क्या ही माहरे पास14 है दन क्या हमारे पास 17 है तो भी है हिए ही होगा domain ठीक है simple-simple सी बात रे which belongs to the relation, ठिक है ना, then सुनो, ठिक है, अब सुनो, range, range क्या होता है, ठिक है भी यह, range, range क्या होता है, it is a set of second entries, from all the ordered pairs which belongs to the relation R, अब यह second entry में देखो, element क्या है, one है, one है, one है, one है, one, one लिखेंगे, ठिक है, सिर्फ क्या लिखेंगे, one लिखेंगे, तो domain और range जो है, आपने बहुत easily find कर लिया, domain जो हमें कितना मिला है, 2, 5, 8, 11, 14 and 17, और range हमें कितना मिला है, students, one मिला हुआ है, है न, दिन हम क्या करेंगे न, हमें देखना है कि यह function है या नहीं है, function है या नहीं है, मतलब इसका क्या करना है, हम mapping बनाएंगे पहले तो, ठिक है, हम mapping बनाएंगे, mapping बना कि हम लोग चेक करेंगे, यह function है या नहीं है, ठिक है, तो यह हो गया आपका set A, ठिक है, यह हो गय और फेर में relation R में जो ordered pair में first entries है वो किसके elements है 8 elements है कुन्से elements है 2 है 5 है 8 है 110 है 13 है 14 है 17 है 17 वबबर आपको यहां पर draw करना है वबबर आपको यहां पर लिखना है ठीक है यहां पर आप देखो set B में set B से कौन सा element आ रहा है सिर्फ 1 आ रहा है तो यह क्या हो जाएगा 1 ठीक है तो यहाँ पर आप देखो order pair क्या है 2 1 तो 2 को हम 1 से connect कर देंगे order pair क्या है हमारी 2 1 तो हम 2 को 1 से connect कर देंगे ठीक है न यहाँ पर देखो 2 5 1 5 जो है 1 से connected है तो यह हो गया 5 1 then क्या है 8 1 8 भी जो है 1 से connected है तो यह हो गया आपका 8 1, then क्या है 11 1, 11 भी जो है आपका 1 से connected है, that is 11 1 Then क्या है 14 1 तो आप देख सकते हो कि यह जो element है 14 उसे connected है that is 1, and 17 1 की किसके साथ ordered है? 1 के साथ यह ordered है, तो आप क्या देखूंगी यहाँ पे यह 17 है किसके साथ connected है? वन के साथ connected है ठीक है अब यहाँ पर आप देखो ठीक है function की हमारे definition क्या कहती है क्या कहती है कि एक सारे element जो है वो use होने चीए ना एक जो सारे element है वो use होने चीए और उसका image जो unique होना चीए अब देखो unique है या नहीं है सुनो है ना यहाँ पर देखो 2 का image 1 है ठीक है 2, 5, 8, 11 14 and 17 तो यह चार जितने भी a में element से सारे use हो गए first definition is fulfilled अब हमें देखना है कि इसका image unique है या नहीं है ना देखो अब यार यहाँ पर आपको देख रहा होगा कि सारे के सारे a की element से connected है तो सबके मन में लगा होगा सार यह unique नहीं है बट बिटा यह unique है अब क्यों unique है यहाँ आप देखो कि भले ही हो सबके लिए common हो ठीक है भले ही हो जब हम with reference 1 मतलब set B के regarding हम जब बोलेंगे ना तो हम यह देख सकते कि set 1 की images जो pre images से वो unique नहीं है है ना element 1 की insert B इसकी जो pre images से वो unique नहीं है बट अगर आप set A के तरफ से बात करते हो जब आप set A के तरफ से हाथ मिला लेते हो वो जब आप इसके तरफ से देखते हो ना तो आप देखो 2 का जो value है 1 है 2 का जो value कितना है 1 है 5 का जो value है 1 है 8 का जो value है 1 है 11 का जो value है 1 है 14 का value भी 1 है 17 का भी value 1 है मतलब set A के elements की कोई भी 2 values है क्या नहीं है सिर्फ क्या है A की value possible है कोई other value वहाँ पर exist नहीं करती मतलब क्या है कि जब हम set A के तरफ से बात करेंगे जब हम biased हो जाएंगे उसके तरफ से बात करेंगे तो क्या दिख रहा है कि 2 का value unique है मतलब A की value है 2 की कोई other value है क्या नहीं है 5 की value कैसी है 1 है unique है कोई other A क्या नहीं है similarly 11 की भी 1 है 14 की भी 1 है और 17 की भी 1 है unique है तो दोनों condition हमारी fulfill हो गई और दोनों condition हमारी fulfill हो गई तो क्या होगा relation is function तो हम कैसे लिखेंगे कैसे लिखेंगे r is a function ठीक है r क्या है हमारा function है since since each and every each and every element each and every element in a a has unique ठीक है has a unique image ठीक है has a unique image in b क्यों function है भी या क्योंकि यह क्या है इसका a का हर element use हो रहा है और साथ में उसका image जो है कैसा है unique है ठीक है तो इन दोनों conditions को मिला के हमारा क्या बनता है function बनता है तो first case हमने यहां पे देख लिया फर्स question में हमने क्या किया पहले हमने domain देखा domain के बाद हमने range निकाला range के बाद हमने क्या क्या mapping बनाया और mapping के तुरू हमने आपको समझा दिया कि यह क्या है function है ठीक है ना then next example की दरब बढ़ेंगे next question की दरब question number 2 ठीक है question number 2 तो सबसे बहले आप इसको r से denote कर दो let r is equal to let r is equal to क्या धिया हुआ यहाँ पे 2,1 ठीक है 2,1 है then क्या है 4,2 है then क्या है 6,3 है then क्या है 8,4 है then क्या है 10,5 है 10,5 then कितना है 12,6 12,6 है then क्या है हमारे पास 14,7 है ठीक है तो यहाँ पर इसको हम close कर लेंगे भी है ठीक है ना आप domain जो है पहले find out कर लो domain मतलब क्या होता है domain मतलब क्या है भई domain क्या है it is a set of first entries यह क्या है it is a set of first entries from ordered pairs which belongs to the R मतलब relation R में जितनी भी ordered pairs है उन सब ordered pairs का जो first element का मिला के जो set बनता है उसे हम क्या कहते है domain कहते है तो फट से domain हम note कर लेंगे यहाँ पर है ना क्या है 2 है 4 है 6 है then 8 है then 10 है then 12 है then 14 है कोई भी element repeat नहीं हुआ है ठीक है ना then range range भी आपको यह पता है कि range क्या होता it is a set of second entries from all the ordered pairs which belongs to the R मतलब R के अंदर जितनी भी ordered pairs है उनकी second entries का जो set है उसे हम कहते है range उसे हम क्या कहते है range तो यहाँ पे देखो 1 है then क्या है 2 है 3 है 4 है 5 भी है 6 भी है और 7 भी है ठीक है क्या है 7 भी है तो यहाँ पे हम check करेंगे तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, check कर लेंगे, mapping बनाएंगे, domain or range हमने, find कर लिए, अभी हमें क्या देखना है, तो function है या नहीं है, हम कैसे दिखेंगे by mapping, कैसे देखेंगे by mapping, तो यहाँ पर लिखेंगे लो elements क्या है, 2 है, 4 है, then क्या है, 6 है, 8 है, then क्या है, हमारे पास 10 है, then हम हमारे पास 12 है, 10 है, 12 है, then क्या है, दिखेंगे आपको, 14, then क्या है, हमारे पास 14, तो यह सारे elements जो है इस तरीके से हम यहाँ पर लिखेंगे, ठीके न, इस तरीके से हम यहाँ पर लिखेंगे, ठीके, then यहाँ पर आप देखो range में, code domain में जो second interest का set B, यह हो गया set A, यह क्य हो गया, आपका set B, और यह mapping क्या है, हमारा F, mapping from A to B, I have to define from A to B, तो set B के elements क्या है, क्या elements से set B के, 1 है, 2 है, ठीके न, देखेंगे, 3 है, then क्या है, 4 है, ठीके, then क्या है, 5 है, then क्या है, 6 है, and then 7, ठीके, क्या है, 7, तो देखो, यह related है या नहीं, 2 जो है, 1 से connected है, ठीके, दिख है, 6 जो है, 3 से connected है, ठीके, 6 जो है, 3 से connected है, then क्या है, 8 जो है, 4 से connected है, 8 जो है, 4 से connected है, then 10 जो है, 5 से connected है, 10 जो है, 5 से connected है, 12 जो है, 6 से connected है, ठीके, 12 जो है, 6 से connected है, और 14 जो है, 7 से connected है, यह तो बहुत simple सा और बहुत आसान सा mapping आपको मिल गया, आप देख सकते हो, क्या द एलिमेंट जो है क्या है यूज हो चुका है और साथ में A में जितने भी एलिमेंट प्रेजेंट है उनका इमेज भी में कैसा है यूनीक है कैसा है यूनीक है तो therefore दोनों कंडिशन जो हमारी डेफिनेशन की function की फुलफिल हो गई है और अगर फुलफिल हो गई तो भी यह क्या है हमारा function है आप क्या reason देंगे function लिखते से में यहाँ पर मेरे पास space नहीं है आप कैसे लिखेंगे since each and every element of A since each and every element of A has a unique image in B so therefore this set this relation is a function ठीक है अगई बात समझ में कोई दिक्कत ठीक है question number 3 क्या है ठीक है तो यहाँ पर देखो R is equals to ठीक है R is equals to यहाँ पर हम दिखेंगे क्या दिया आपको यहाँ 1 3 दिया हुआ है first ordered pair is 1 3 second ordered pair is 1 5 है न और 3rd ordered pair क्या भी है यहाँ पर 2 5 क्या है 2 5 तो यहाँ पर जो है न सबसे पहले आप domain लोग लिखे लो ठीक है क्या लिखे लो domain लिखे लो domain आपको पता है क्या होता है it is a set of first entries from all the ordered pairs which belongs to the R है न क्या है मतलब R की जितनी भी ordered pairs है उनकी first entries का जो set होता है उसे हम कहते है domain तो आपको क्या मिलेगा यहाँ पर 1 1 1 2 1 repeat होगा है तो एकी बार लिखे लिखेंगे दिन क्या है 2 यह हो गया हमारा domain दिन हमें range निकालना है ठीक है range range कैसे निकालेंगे भी यह आप range कैसे निकालेंगे range के लिए क्या करना होता है ordered pair की second entries का जो set है all the ordered pair sorry set of all the second entries set of all the second entries of ordered pairs which belongs to the R मतलब R के अंदर जितनी भी किसी relation के अंदर जितनी भी ordered pairs है उनका set ठीक है उनके second entries का जो set होता है उसे हम कहते है range तो यहां पर दिखो क्या है 3 5 5 तो यहां पर 5 जो repeat हो रहा है तो एकी बार लिखेंगे that is 3 5 तो range आपको क्या मिलेगा 3 5 मिल जाएगा तो यहां पर आप बनाएंगे फिर mapping है न पूई दिक्कर तोडी नहीं हमें बनाने में फट से बना लेंगे फटा फट तो फट से बनाएंगे तो यह हो जाएगा यह हो जाएगा भी यहां से मैपिंग ले लेंगे एप मैपिंग फ्रॉंग A to B बहुत आसान भासा में हमें लिखना है ठीक है कोई बहुत ज़ाधा हाइप बहुत ज़ाधा हमें इसमें कुछ समझने लायक है ऐसा कुछ नहीं बहुत सिंपल सिंपल सा कॉंसेट है ठीक है तो नमें हैना फर्स्ट इंट्रिस का देखो कितने येमेंट से मैं है दुब एक थिक यहां पर देखो मेंä कितने फ्र1 लुसा कनेक्टेव से ना रही जहाँ थर फाइंसेट लिया तू जयू चाहँ और तूजर ऑनारव फिर विर से फाइवर को अने को नैक्तेटेएगे क्या है दिख़ा है तो जो यहां फाइब से सकनेक्टेट है तो यार यहां पर आप देखो कि यह function है यह नहीं है ठीक है यह reproduction है क्या मुझे लगता है नहीं है आप देखो कैसे है किना यहां पे देखो यह जो वर नहीं न इसकी 2 possible values मिली आपको इसरे इमेंटते हिरा को क्या है यक्रत शूभला न होना चीए है तो यहां पर की जोलman की उुनिक हो ग soit 3 & 5 आप्सक्षर मेरा जमी इना टिव्मार मिलित दो इमेजमे थिए और श्यूनिक होगा क्या नहीं होगा switch अगर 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 आपको देख पता करना है कि यह फंक्शन क्यों नहीं है तो आप कैसे लिखेंगे इमेजेस इनसेड बी आर नॉट यूनीक अब यहाँ पर देखो इनस क्यों नमबर वन को और कोशन नमबर टू को आप देखो तीक है क्या डिफरेंस है यहाँ पर क्या था ना इसकी वन की जो है ना वन की बहुत सारी प्री इमेजेस थी यहाँ ना इसका दो इमेजेस आपको मिल रहा है कितना इमेजेस मिल रहा है? दो images मिल रहा मतलब एक ही element की दो images है तो ये unique हुआ क्या नहीं हुआ ये unique है ये क्या है unique है क्योंकि एक element की एक ही possible value मिल रही है भले ही हो सब के लिए common हो ठीक है भले ही हो क्या हो सब के लिए common हो जैसे हम समझ सकते हैं यहाँ पर देखो कोई राम है ठीक है define कर रहा है तो यहां पर क्या होगा राम के लिए भी इनके फादर unique है और शाम के लिए भी इनके फादर unique है है ना ऐसा कोई un uniqueness मिल रहा है कि आपको नहीं मिल रहा है राम के लिए भी एक ही फादर है भले ही दोनों के फादर common है ना दोनों राम और शाम के फादर जो हो common है बट वो राम के लिए भी unique है और साम के लिए भी unique है तो इस case में यह क्या हो गया? unique हो गया मतलब two elements can have the one image है ना two elements क्या है common image contain कर सकते है but one element cannot have the two images but एक element की दो images possible नहीं हो सकते है ना two elements का एक image common हो सकता है अगें ठीक है धैन से सुनो ठीक है मेरी बात सुनो मैं क्या बूल रहा है दो elements का एक image common हो सकता है कोई दिक्कत नहीं है कोई बुराई वाली बात नहीं है but एक element की दो images नहीं हो सकती एक element की दो images नहीं हो सकती और अगर दो images होती है तो uniqueness खतम हो जाती है और uniqueness खतम हो जाती है तो वो हमारा function नहीं होता है ठीक है So this is the solution for the example number 1 बढ़ते हैं हमारे अगले example की तरब तो चलिए देखते हैं हमारा example number 2 ठीक है, example number 2 में क्या पूछा गया है Find the domain and range of the following real functions f of x is equals to ठीक है, minus mod x ठीक है, और यहाँ पे 4 of x is equals to क्या दिया हुआ है, आपको root 9 minus x को है ठीक है, तो भाई साब, यहाँ पे आपको बोला गया है कि भाईया बताओ कि जो आपको function दिये हुए है उसका domain क्या है और range क्या है, ठीक है ना, तो मान लो, ठीक है, जैसे हमने यहाँ पे अभी तक पढ़ा था कि अगर suppose कोई mapping है जो आपको defined किया हुआ है, set a से set b में, है ना, set a से अगर set b में defined किया है तो भी आप क्या बूलते थे, sir यह जो set हमारा है, यह क्या है, हमारा domain है, क्या है, domain है, और यहाँ पे ना, ठीक है, यहाँ पे इन्होंने थोड़ा सा एक trick खिल दिया आपके साथ, ठीक है क्या खिल दिया, एक trick खिल दिया, यहाँ पे कोई भी range या फिर कोई भी आपको, जो क्या बूल सकते, mapping, ठीक है, यहाँ पे आपको दिया हुआ नहीं है सिर्फ इन्होंने आपको क्या दे दिया एक function दे दिया और बोल दिया भीया बताओ कि इसका domain क्या होगा और range क्या होगा है ना तो अगर इस type से function आपको दिया नहीं है तो आप range कैसे find out कर सकते है और domain कैसे find out कर सकते है यह अभी हम यहाँ पर देख क्या थी ठीक है डोमेन की जो हमने दूसरी डेफिनेशन पड़ी थी हो क्या होती है कि सेट ठीक है सेट की सेट की ऐसी वैलू जिसके लिए फंक्शन जो हो डिफाइन हो ठीक है एक्स की या फिर आप बोल सकते है एक्स यह जो आपको फाइनाइट वैलू देता है उस सेट की वैलू उस वैलू के सेट को हम कहते है डोमेन ठीक है उस वैलू के सेट को हम क्या कहते है डोमेन आगे ना रिपीट हम मैं क्या कह रहू कि एक्स की ठीक है एक्स की ऐसी वैलू जो क्या करता है X के ऐसी values जिसके लिए हमें function क्या देता है real value देता है finite value देता है तो इस values के set को हम क्या कहते है domain कहते है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे one by one हम दोनों का यहाँ solution लिखा लेंगे तो लिखेंगे सब solution first first का acceptable solution लिखेंगे given तो आपको एक बात ध्यान में रखनी है कि मौड एक समारा क्या करता है मौड क्या करता है किसी भी निगेटिव नंबर को पॉजिटिव कर देता है है ना हमें पता है मौड एक समारा क्या करता है एक तो ग्रेटर दैन जीरो होगा या तो फिर क्या होगा इक्वल स्टू जीरो होगा ठीक है ना तो यहां पे फ of x is equal to अगर आपको minus mod x दिया हुआ है ठीक है ठीक है ठीक है आप देख सकते हो कि आप x की कोई भी वैलू पुट करो है ना आप x की कोई भी रियल नंबर पुट करो सपोज अगर आप 1 पुट करेंगे तो f of 1 is equal to आपको यहां पे क्या मिल जाएगा f of 1 is equal to क्या मिल जाएगा minus mod 1 is equal to minus 1 है ना क्या मिलेगा minus mod 1 is equal to minus 1 अब कोशन आता है इस सेर आपने तो कहा था कि mod जो हो negative value कर देता है अगर x में आप negative value दोगे ठीक है और यहां पे mod के बाहर minus sign लगा हुआ है तो इसका मतलब क्या है जो भी positive value आने वाली है उसको फिर से क्या कर देगा negative कर देगा ठीक है कि देखो हम यहां पे इस तरीके से इसको समझ सकते है कि अगर हमने x जो है ठीक है एक सो जो हमने 4 लिया हुआ है तो क्या हो जाएगा f of 4 is equal to कितना हो जाएगा minus mod 4 और यह जो mod है वो क्या कर देगा 4 को क्या कर देगा 4 ही लिखेगा और यह जो minus है वो आपका बाहर है तो minus 4 हमारा क्या होना चीए minus 4 उसी तरीके से अगर आप if of minus 4 find out करते हो ठीक है तो यहां पर क्या हो जाएगा minus of mod minus 4 ठीक है now is equal to यह जो बाहर का minus है वो आपका यहां पर as it is रहेगा बड़ जो अंदर में negative sign है उसको mod क्या कर देगा positive कर देगा है ना सुनो क्या बोल रहा हो मैं यह जो mod के अंदर में negative sign है mod क्या करेगा उसको positive कर देगा तो आपको 4 मिल जाएगा और यहाँ पे जो बाहर negative बैठा हुआ है वो फिर से उसको catch कर लेगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा minus 4 क्या होना चीए minus 4 ठीक है ना तो यहाँ पे जब आप x की कोई भी value देंगे ठीक है तो जैसे हमने 1 दिया में minus 1 मिला suppose अगर हम minus 1 देते हैं तो फिर भी क्या मिलेगा minus of mod minus 1 is equals to minus of mod minus 1 कितना हो जाएगा 1 ठीक है कितना हो जाएगा 1 और minus of 1 कितना होना चीए minus 1 ठीक है तो कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पे x की कोई भी value put करो कोई भी real number उठा के डाल दो ठीक है ना x को कोई भी real number दे दो वो खुला केलेगा ठीक है क्या करेगा खुला केलेगा x को कोई भी real number आपने दे दिया तो आपको value देगा ठीक है क्या करेगा value देगा इसका मतलब क्या है x is well defined x जो है क्या है well defined है किसके लिए x अगर क्या होता है R होता है ठीके ना तो इसे क्या लिख सकते है here f of x f of x is well defined f of x is well defined for every x belongs to R f of x is well defined for every x belongs to R अगर आप x का कोई भी real number value real value इसमें put कर दो चाहे फिर negative हो चाहे फिर हो positive हो चाहे फिर हो decimal हो चाहे फिर हो fractional हो कोई भी value आप इसको दे दो क्या करेगा आपको वो एक number देगा या फिर real number देगा ठीके ना तो यहाँ पे इसके उपर से हम क्या भूल सकते है कि f of x is well defined for every x belongs to R ठीके इसका मतलब क्या है R की हर value के लिए R की हर value के लिए हमारे पास function क्या देता है कोई नो कोई value देगा इसका मतलब क्या होगा कि इसका domain क्या है R है इसका domain क्या है R है So this implies this ठीक है this implies this domain of f ठीक है domain of f is equal to कितना हो जाएगा R domain of f is equal to कितना हो जाएगा R domain of function is equal to R ठीक है to find domain so to find domain में आप ए aprender ee लिख दे ना, ठीक है, दे नहें हम क्या करेंगे next to find to find range ठीक है na to find range, तो यह range के से find out करेंगे हम लो合 ठीक हे na, तो range का मतलब क्या होता है range का मतलब क्या होता है set b की ठीक है, इस set b की sc values, जो क्या किए हमने use की है set b की sc values जो हमने use की है, या फिर अप इसको आप इस तरीके से भी समझ सकते है, set B की S CAMs, जो क्या है image है, किसकी image है, set A की element की, set B की S CAMs, जो क्या है, set A की images है, या फिर इसको आप इस तरीके से भी समझ सकते है, जैसे domain क्या होता है, set of values of x for which the function is defined, तो वैसे ही यहाँ पर range क्या होता है it is the value of f of x मतलब x की जो value put करने के बाद आपको values मिलेगी x की values put करने के बाद x की values put करने के बाद आपको जो f of x value देगा x की values put करने के बाद f of x हमें जो value देगा वो क्या होती है हमारी range होती है तो अभी हमें क्या करना है F of X की यहाँ पे values find out करनी है कि X अगर हम R put कर देते हैं तो यहाँ पे F of X हमें कोन सी values देगा ठीके ना तो यहाँ पे आप देखो ठीके जैसे to find range हमें पता है कि mod X जो क्या है positive number है मतलब हमें क्या देगा positive number देगा ठीके ना तो mod X जो होता है क्या होता है it is greater than equals to 0 है ना mod X is always greater than equals to 0 it always gives the positive number mod X क्या करता है हमें हमेशा positive number देता है और अगर हमें mod X positive number देता है तो इसको हम कैसे लिख सकते है mod X is greater than equals to 0 इसी को आप कैसे लिख सकते है अगर इसको हमने negative sign से multiply कर दिया क्या कर दिया इसको अगर हमने negative sign से multiply कर दिया तो क्या हो जाएगा भी है क्या हो जाएगा minus mod of x ठीक है अब अगर इस number को हमने negative कर दिया तो यह जो greater than equals to sign है हो क्या हो जाएगा हमारा less than equals to हो जाएगा क्या हो जाएगा, less than equals to हो जाएगा, ठीक है, और इसी को आप क्या लिख सकते हो, ठीक है, इसी को हम क्या लिख सकते है, implies, ठीक है, minus mod of x, देखो, यहाँ पे हमने क्या तक ही आता, हमें पता था कि mod x जो हो क्या होता है, greater than equals to 0 होता है, है न, mod x क्या होता है, greater than equals to 0 होता है, मतलब mod का क्या काम है, mod क्या काम करता है, किसी भी negative number को positive में convert कर देता है, आप उसे कोई भी number दो, positive दो या फिर negative दो, आपको क्या करेगा, positive number ही देगा, तो इसका मतलब क्या है, कि mod x जो हो हमेशा कैसा होता है, greater than equals to 0 होता है, और अगर ए greater than equals to zero है, इसको मैं minus sin से multiply कर देता हूँ, ठीक है? मैंने क्या कि यहाँपे minus sin से multiply कर दिया तो यह क्या हो गया? minus mod of x और अभी हमने यहाँ पे देखा था, कि अगर आप mod को minus sin से multiply कर दो, ठीक है? mod को आप minus sin से multiply कर दो, तो जो भी element आपका आएगा होगा negative होगा मतलब क्या होगा less than equals to 0 होगा ठीक है ना तो यह जो minus mod of x से हो क्या होना चाहिए less or equals to 0 अगर यह less or equals to 0 है इसी को आप कैसे लिख सकते बड़ minus mod of x हमारा क्या है f of x है ना minus mod of x हमारा क्या है अगर यहाँ पर f of x से तो यह क्या होझा जाएगा f of x is less or equals to 0 f of x is less or equals to 0 तो भाई साब यहाँ पर इसका कहने का मतलब क्या है यह क्या कह रहा है कि भाया मेरी जो value है ठीक है मेरी जो value है वो कैसे होगी एक तो 0 से less होगी या तो फिर equals to 0 होगी यहाँ पर देखो यह जो clearly f of x, यह खुद बता रहा है हमें, यह जो f of x आपको दिख रहा है, यह खुद हमें बता रहा है कि भाया, मेरी जो value है, वो एक तो less होगी, 0 से less होगी, या तो फिर क्या होगा, उसके equal to हो सकता है, उससे बड़ा नहीं हो सकता है, उससे बड़ी value नह मतलब इसका maximum जो value है, ठीक है, maximum जो value है, क्या है, 0 है, तो यहाँ पर हम लोग कर देंगे close interval 0, क्योंकि यहाँ पर 0 included है, और comma, इसके बाद की जो values हो कुन से रहेंगी है, हमेरी less है, मतलब कैसे हो नीची है, negative हो नीची है, तो अगर आप number line पे देखोगे, ठीक है, अगर आप number line पे देखोगे, तो यह होता है, आपका infinity, ठीक है, यह होता है, अगर f of x जो है, वो less or equals to 0 है, f of x, अगर less or equals to 0 है, इसका मतलब क्या है, कि f of x का value 0 होगा जो हमने close से show कर दिया close interval ठीक है अब यहाँ पे 0 के बाद जो value जो है कैसी है negative है और negative हम कहा तक देखते है minus infinity ठीक है तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे इसको ऐसे open कर देंगे और लिख देंगे minus infinity ठीक है क्या कर देंगे minus infinity अब open का मतलब क्या है कि minus infinity जो है वो included नहीं है मतलब infinity नहीं है तो minus infinity के पहले जो भी number आएगा ओहा कैसा होगा हमारा finite होगा कैसा होगा finite होगा अगर हम यहाँ पे close लिख देते ठीक है अगर हम यहाँ पे close लिख देते तो इसका मतलब क्या होता कि minus infinity इंक्लिटेट है बट यहां पर function जो है it is well defined for the r किसके लिए well defined है r के लिए defined है मतलब r की आप जो भी value put करेंगे आपको एक finite number मिलेगा क्या मिलेगा finite number मिलेगा जो इसको contradict करेगा ठीके ना तो इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा कि 0 तो हमने ले लिया 0 भी यह included है और 0 के बाद सारे negative numbers आएंगे तो सारे negative numbers मतलब कैसे denote करेंगे सारे negative numbers को open minus infinity ठीके minus infinity ठीके open minus infinity तो अभी से range का मतलब क्या हो गया क्या इसको यह satisfy करता है या क्या इस condition को यह fulfill करता है तो जी हाँ बिल्कुल करता है अगर less और equal to 0 है इसका मतलब क्या है 0 included है 0 क्या है included और minus infinity यहाँ पर round bracket क्या बताता है कि यहाँ पर minus infinity जो है क्या है excluded है मतलब minus infinity के पहले आने वाले जितने भी number है कि मानलो यहाँ पर कोई number है यह भी क्या होता है हमारा finite होता है क्या होता है finite होता है मतलब minus infinity को अगर हम छोड़ दे तो यहाँ पर देखो, हमने क्या कर दिया है, पहले तो हमने domain find out कर लिया, f of x is equal to root, sorry, minus mod x आपको दिया, तो हमने उसके उपस हमारा domain find out कर लिया, और domain के बाद हमने क्या किया है, यहाँ पर range find कर लिया है, ठीक है ना, अब क्या करेंगे हम question number 2 के तरफ बढ़ते हैं, ठीक है वई, question number 2 के तरफ बढ़ते हैं सब लोग, चलो लिखेंगे, solution for the question number 2, question number 2 क्या है हमारा पास, ठीक है na, solution for the question number 2, ठीक है, यहाँ पर आपको f of x क्या दिया हुआ है, given, ठीक है, given, f of x is equals to, f of x is equal to under root of 9 minus x square under root of 9 minus x square so therefore therefore to find सबसे पर हम क्या करेंगे to find domain to find domain हम लोग domain find करेंगे तो यहाँ पर देखो domain find out करने के लिए फिर से हमें वही concept use करना पटेगा कुन सा concept use करना पटेगा set x के ऐसी values जिसके लिए function क्या है defined हो अब बात यहाँ पर देखो मेरी बात सुनो अगर किसी दिन मैं आपको यह बोल देता कि यह जो 9 minus x square है उसका negative value है अगर मैं किसी दिन आपसे यह बोल देता कि 9 minus x square जो है इसका value negative है तो क्या होता बिया अगर root के अंदर negative आता है अगर root के अंदर negative आता है तो अगर root के अंदर negative आता है तो क्या होता है क्या है हमारा real number होता है नहीं होता है यह क्या होता है imaginary होता है क्या होता है imaginary होता है अगर हम इसके अंदर root के अंदर 9 minus x square का value negative ले ले लेता मैं किसी दिन अगर आपसे ये बोल दू कि भाईया 9-x² अगर negative है तो मुझे बताओ root का value क्या होगा तो क्या होता ये? imaginary हो जाता अंदर में अगर negative है root के अंदर में अगर negative है तो क्या हो जाता है? i हो जाता, imaginary हो जाता है और हमें बड़ी तकलीफ होती हमें क्या होती? बहुत तकलीफ होती बहुत दर्द होता क्योंकि हम इसे defined नहीं कर सकते अच्छे से तो यहाँ पे कहने का मतलब क्या है? ये बताने का मतलब क्या है? कि जो 9-x² हो आप कभी यह positive होना चीए 9-x² हमारा क्या होना चीए? positive होना चीए आप उसको positive, कोई भी positive value दे दो 9-x² आप कोई भी positive value ले ले लो और कैसा होगा? खुला खेलेगा सारी values आपको देगा positive values कोई भी positive values आप दे दो खुला खेलेगा वो बिल्कुल टिके ना? जब तक हमें accepted होगा जब तक हो क्या है? रियल है जब तक हो क्या है? रियल है या फिर positive है बट जिस दिन हो negative हो जाएगा उस दिन हमें क्या होगा? imaginary मिलेगा और imaginary अगर हमें मिलता है तो हमें बहुत तकलीफ होगी तो कहने का मतलब क्या है? कि यह जो root के अंदर value होती है root के अंदर जो value होती है यह हमेंशा कैसे होनी चीए? positive होनी चीए इसका मतलब क्या हो गया? ठीक है? इसका मतलब क्या हो गया? कि 9 minus x square जो हो कैसा होना चीए? greater than equals to 0 होना चीए greater than equals to 0 होना चीए अगर greater than equals to 0 है इसी को आप कैसे लिख सकते हो? 9 is greater than equals to x square 9 is greater than equals to x square यह इसी का मतलब क्या होता है, x square is less than equals to 9, ठीक है, x square is less than equals to 9, और इसी का मतलब क्या होता है, that is x square is less or equals to, ठीक है, x is less or equals to, अगर आप square root ले लो तो क्या मिलेगा, under root of 9, और under root of 9 का मतलब क्या होता है, x is less or equals to plus minus 3, ठीक है, x is less or equals to plus minus 3, बेट हमने क्या बोला था, it is greater than equals to 0, तो अ यहाँ पर x की दो values मिली है, positive, negative, तो अगर मुझे x की एक ही value लेना है, तो मुझे क्या करना पढ़ेगा, मैं यहाँ पर mod ले लूँगा, mod ले लूँगा, तो क्या हो जाएगा, it is less or equals to 3, है ना, mod क्या करेगा, positive, यह जो negative आपको दिख रहा है, उसको क्या कर देगा, positive कर देगा, तो अगर mod of x less or equals to 3 है, यहाँ पर a है, यहाँ पर क्या है, 3 है, तो जैसे हम mod of x less or equals to a को आप कैसे लिख सकते है, x greater than equals to minus a, less than equals to a, तो इसी को आप कैसे लिख सकते हो, x is greater than equals to minus 3, less or equals to 3, ठीक है, x is greater than equals to minus 3, less or equals to 3, कहने का मतलब क्या है, कि x का जो possible value है, वो किस range में रहेगा, x की जो value है, किस range में रहेगी, minus 3 से लेकर 3 के range में, ठीक है, minus 3 के पहले, या फिर 3 के बाद अगर आपने कोई number दे दिया, ठीक है, minus 3 के पहले, या फिर 3 के बाद अगर आपने कोई number दे दिया, तो भी यह क्या हो जाएगा, negative हो जाएगा, या फिर यह well defined नहीं रहेगा, यह function जो है, ठीक है, यह जो function है, only किस values के लिए defined है, एक तो x is equal to minus 3 से लेकर के 3 तक, minus 3 से लेकर के 3 तक जितने भी number है, उन सारे numbers के लिए हमारा x कैसा रहेगा, well defined रहेगा, ठीक है न, तो यहाँ पर आप domain कैसे लिखेंगे, इसका मतलब क्या हो गया, x belongs to, है न, x belongs to, इसका मतलब क्या हो गया, यहाँ पर देखो, minus 3 क्या है, less or equals to मतलब included है, तो यहाँ पर हम close कर देखेंगे, और यहाँ पर 3 कैसा है, again included है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, close interval लिखेंगे, इसका मतलब क्या है, कि x is a well defined function, ठीक है, यहाँ पर आप कैसे लिखेंगे, so this will implies, ठीक है, f of x is well defined, is well defined, f of x is well defined for, ठीक है, x belongs to the close interval minus 3,3, x किसके लिए well defined है, minus 3 से लेकर 3 तक, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो गया, कि this function is well defined for this range, तो हमारा domain क्या हो जाएग अभी है, क्या होना चाहिए domain, domain of f is equals to कितना हो जाएगा, close interval minus 3,3, हमने यह सब interval अल्रीडी पढ़ रखेंगे, कि close interval क्या होता है, open interval क्या होता है, open close interval क्या होता है, फिर close open interval क्या होता है, तो यह close interval का मतलब क्या है, कि minus 3 भी included है, और 3 भी included है, तो यह हो गया हमारा domain, then find करेंगे range, तो लिखेंगे सब, to find, to find range, to find range, हाँ भài, range अगर हमें find करना है, तो हम क्या करेंगे, यहां पे आप देखो कि हमने यहां पे क्या note किया था, कि x कैसा है, greater than equals to minus 3 है, less than equals to 3 है, since, x is greater than equals to minus 3, less or equals to 3, x कैसा है हमारा, greater than equals to minus 3, less or equals to 3, इस ही को आप क्या note कर सकते है, X is less or equal to 3 X कैसा है Less or equal to 3 है इसी का मतलब क्या होता है Squaring अगर आप दोनों side में squaring कर दो तो क्या हो जाएगा X square is less or equal to 3 9 ठिक है 3 का square कितना होता है 9 तो X square is less or equal to 9 अगर X जो है X square less or equal to 9 है मतलब क्या हो सकता है एक तो 9 से छोटा होगा और क्या होगा, less, again एक बात आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है, कि x जो हो square है, ठीक है, x क्या है यहाँ पे, square है, तो किसी भी element का square negative होता है क्या, किसी भी number का square negative होता है क्या, नहीं होता है, अगर square है तो हमेशा क्या होगा, positive होगा आपको पता है न, square जो है, ठीक है, square जो होता है, square is always positive, square जो हमेशा क्या होता है, positive होता है हमेशा, ठीक है न, तो यह जो x square है, इसका जो value less or equals to 9 है, और क्या हो जकता है, x is greater than equals to 0, less or equals to 9, why? it is greater than equals to 0 because x square is always positive, तो x square less or equals to 9, इसी को हम क्या लिक सकते है, x square is greater than equals to 0, less or equals to 9, then इसी को हम कैसे लिक सकते है, अगर हम, Ġीक है, अगर हम, minus sign से इसको multiply कर दे, ठीक है, negative sign से multiply कर दे, multiplying, multiplying by negative, ठीक है, multiplying by negative, अगर negative sign से आप multiply कर दो तो क्या हो जाएगा 0 into negative 0 हो जाएगा बट कहने का मतलब क्या है कि यह जो less or equals to sign है क्या हो जाएगा change हो जाएगा greater than equals to greater than equals to x square क्या हो जाएगा minus x square और again यह जो less or equals to sign है हो क्या हो जाएगा greater than equals to यहाँ पर आपको कितना मिलेगा minus 9, कितना मिलेगा, minus 9 मिलेगा, ठीक है, then दोनों side में हम लोग 9 add कर देंगे, ठीक है, दोनों side में हम क्या करेंगे 9 add कर देंगे, तो क्या मिलेगा, 9 plus 0 is greater than equals to 9 minus x square, ठीक है, is greater than equals to 9 minus 9, तो क्या हो जाएगा भी यह, 9 plus 0 is 9, ठीक है, greater than equals to 9 minus x square, और यहाँ पर आपको क्या मिले है, greater than equals to 0, ठीक है, greater than equals to 0, इसी को आप कैसे लिख सकते हो, ठीक है, मैं इधर लिख रहा हो, ठीक है, इधर लिख रहा हो मैं, इसी को आप कैसे लिख सकते हो, ठीक है, 9 minus x square is greater than equals to 0, less or equals to 9 है, तो इसी को आप कैसे x square अगर आप दोनों side में root ले लेंगे ठीक है taking square root ठीक है taking square root अगर आप दोनों side में square root ले ले लेते हो ठीक है तो अगर दोनों side में आप square root ले ले लेते हो तो क्या मिलेगा so this will implies दोनों side में अगर हम square root ले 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 तो क्या हो जाएगा this is under root of 9 minus x square is greater than equals to 0 0 ka root हो जाए, 0 हो जाएगा और 9 का root हो क्या होना चीह कितना हो जाएगा? 3 3 हो जाएगा, so this will implies ठीक है? this will implies इसी को आप कैसे लिख सकते हो? it is greater than equals to 0 ठीक है? under root of 9 minus x square 9 minus x square, it is f of x कितना हो जाएगा? f of x and this is greater than equals to 3 ठीक है? तो इसी को आप क्या बूल सकते हो भी है? क्या बूल सकते हो? कि f of x का जो value है, ठीक है na? f of x का जो value है वो यहाँ पर कैसा है? greater than equals to 0 है और 3, less than equals to क्या है? 3 है, मतलब f of x जो हमें value देगा, x की value put करने के बाद, f of x हमें जो value देगा हो, क्या होगी? 0 से लेकर 3 के बीच में होगी, ठीक है? 0 से लेकर 3 से बीच में होगी, ना तो 0 से less हो सकती है, ना तो क्या हो सकती है? 3 से बड़ी हो सकती है तो इसको आप कैसा लिखेंगे? f of x belongs to, ठीक है? f of x belongs to the close interval included है, less or equals to है, इसलिए हमने close लिया हुआ है, 0 यहाँ पर भी less or equals to है, इसलिए हम लोग क्या ले लेंगे? 3, close interval ठीक है, ना? तो इसका मतलब क्या हो गया? f of x belongs to close interval 0 to 3, इसी को हम क्या कह सकते है? कि f of x का जो value है वो किस range में होगा? 0 से लेकर 3 के range में होगा, किस range में होगा? 0 से लेकर 3 के range में 0 भी हो सकता है, या फिर 3 भी हो सकता है, फिर उसके बीच के numbers भी हो सकता है तो इसका मतलब क्या हो गया? range ठीक है? range of f, range of f मतलब क्या? x की values put करने के बाद, ठीक है? x की values put करने के बाद f of x जो हमें values देता है वो क्या होता है range होता है तो हमने यहाँ पे देखा कि x की values put करने के बाद f of x की जो values हमें मिलती है वो क्या है close interval 0 3 तो हमारा range of f भी क्या हो जाएगा यहाँ पे close interval 0 3 क्या हो जाएगा close interval 0 3 तो भाई साब इसमें हमने क्या find किया है co-domain and range इस function का हमें domain कितना मिला हुआ है domain हमने कितना लिखा था closed interval minus 3 3 और यहां पर क्या है इसका जो range हमने क्या निकाला हुआ closed interval 0,3 ठीक है this is the solution for example number 2 लिखेंगे सब